नज़र हटी, दुर्घटना घटी। कुछ दिनों के लिए बाहर क्या गई, Milibug की पूरी की पूरी बारात आ गई मेरे गार्डन में दावत खाने, और दो दिनों से इन्हीं से निपटने की भरपूर कोशिश कर रही हूँ। नमस्कार, Wasty Besty पर आज हम लोग देखेंगे कि जब Milibug का भरपूर अटैक हो जाए तो इनसे कैसे छुटकारा पाएँ, कैसे निपटें। पेड़ पौधे हैं तो Milibug का इस समय भरपूर अटैक होता है, खास करके गुड़हल के पौधे पे। गुड़हल का पौधा है और आप उस पौधे पे Milibug ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। मेरे गार्डन में भी इसी गुड़हल के पौधे को निशाना बनाया था Milibug ने, बहुत तेज़ी से फैला था। मैंने क्या किया, सारे डंठल काट काट के फेंक दिए, पर दो दिन बाद जब देखा तो देखिए कुछ एक डंठल में फिर से पनपने लगा था। तो आप भी एक काम करें, अगर बहुत तेज़ी से अटैक हुआ है ना तो सबसे पहले आप एक काम करें, इन सब डंठल को तोड़ तोड़ के फेंक दें। इनसे कतई लालच ना करें, क्योंकि पौधे को बचाना आपकी प्राथमिकता है। जो कलियां बनती हैं ना, सबसे पहले इसी को टारगेट करता है ये Milibug, या फिर नन्ही नन्ही जो पत्तियां निकलती हैं वहाँ पर ये छिपे बैठे होते हैं। नतीजा क्या होता है, कलियां खिलने से पहले ही सूख जाती हैं और ऊपर से पौधा पनपने से रुक जाता है। तो जब एक दो हैं तो कोई बात नहीं, पर ज़्यादा है तो सबसे पहले उनको तोड़ तोड़ के फेंक दीजिए। और देखिए मेरे गार्डन में ना पर्सलेन तक में, मॉस रोज़ तक में इसने भरपूर अटैक कर दिया था। सब कुछ मैंने तोड़ तोड़ के फेंका और यहाँ पर अब मैं कर रही हूँ छिड़काव। छिड़काव आप किसी भी चीज़ का कर सकते हैं, जो भी पेस्टिसाइड आप इस्तेमाल करते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पर फ़िलहाल जो मैंने बेकिंग सोडा से एक बार शेयर किया था बना के, उसी से कर रही हूँ। अगर डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक मैं शेयर कर दूँगी, अदरवाइज़ जो आप इस्तेमाल करते हैं वो करिए। और हाँ, यहाँ पर आज स्प्रे करते हुए मुझे बहुत मज़ा आया और इतनी जल्दी हो गया जिसके लिए मैंने कभी सोचा भी नहीं था, क्योंकि ये स्प्रेयर मैंने मंगाया अपना फाइव लीटर का। तो इसको शेयर करते हुए मुझे आपसे खुशी हो रही है। हालांकि इसका मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, पर चीज़ मुझे बहुत बेहतरीन लगी। एक बार में भरा और पूरे गार्डन में छिड़काव कर दिया। साथ ही साथ छिड़काव करने के लिए भी ना बहुत आसानी से आप पत्तियों के नीचे, पत्तियों के ऊपर, दाएं बाएं, लेफ़्ट राइट कहीं से भी करिए, बहुत फ्लेक्सिबल है अपना ये पाइप। 360 डिग्री पे आप इसको रोटेट कर सकते हैं, जैसे मर्जी वैसे करिए। <laughs> तो सब कुछ कुल मिला के लगा बहुत बेहतरीन, तो दिल खुश हो गया इससे छिड़काव करके, और थकान तो एक भी नहीं हुई। छोटे वाले स्प्रेयर से करने में बहुत पेनफुल होता है बड़े गार्डन में, तो इसलिए मैंने सोचा जब गार्डन बड़ा है तो स्प्रेयर भी बड़ा होना चाहिए और एक जगह खड़े खड़े आप बड़ी दूर तक इससे छिड़काव कर सकते हैं। बार बार आपको पौधों के पास भाग के जाने की कतई ज़रूरत नहीं होगी, है ना। अब आप सोचेंगे मैं इसके गुणगान करे जा रही हूँ, तो देखिए मज़ा आ रहा है ना। बहुत अच्छी चीज़ जब मिलती है ना तो लगता है कि शेयर करूँ, क्योंकि हम सब लोग पेड़ पौधे चाहने वाले इस तरह की चीज़ों के लिए ना हर समय खोजते रहते हैं कि कब कौन सी चीज़ अच्छी मिल जाए। देखिए पास से दिखाती हूँ, पाँच लीटर का है और इसमें जो पाइप दिया है ना, वो इसकी सबसे बड़ी खूबी, बहुत लंबा सा है तो आप गार्डन में एक जगह रख के चारों तरफ छिड़काव कर दिए, आपको खुद भी कहीं भग के जाने की ज़रूरत ही नहीं है। अंदर से खोल के भी दिखाती हूँ, देखिए इस तरह का है और काम उसी तरह करेगा ठीक जैसे आपका छोटा वाला होगा, जो आपके पास दो लीटर का या तीन लीटर का जो भी होगा, ठीक उसी तरह से काम करेगा। बस थोड़ा सा बड़ा है तो ऊपर से इसका जो शेप दिया है तो थोड़ा सा अलग टाइप का, बाकी सब कुछ उसी तरह से काम करेगा जैसे आपका छोटा वाला करता था। और साथ ही साथ इसमें बेल्ट भी दी हुई है, तो बेल्ट से आप कैरी कर सकते हैं शोल्डर पे अपने। एक हाथ से आप पंप कर सकते हैं और एक हाथ से पाइप उठाइए, बस करते जाइए, आपको बार बार इधर उधर भगने की ज़रूरत ही नहीं है, है ना। और ये चारों तरफ आपका 360 डिग्री पे आ, ये जो पाइप होगा रोटेट होगा, तो सबसे बड़ी खूबी इसकी यही है। और इस तरह से शोल्डर पे आप हैंग करिए और जहाँ मर्जी हो जहाँ आप जाइए। पाँच लीटर के मेरे ख्याल से एक बार भरेंगे तो पूरे के पूरे गार्डन में छिड़काव करने के लिए रहेगा पर्याप्त। तो बस यही थी Milibug से निपटने की भरपूर कोशिश। और देखिए इतने ऊपर तक आप नीचे से छिड़काव कर सकते हैं, तो यही कुछ फ़ायदे थे, इसलिए आपको डिटेल में दिखाया। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आपके साथ और भी कोई Milibug से परेशान है तो उनको भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और पेस्टिसाइड कैसे बनाना है इसके लिंक मैं शेयर करने जा ही रही हूँ। चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल का हिस्सा भी बनिएगा। जल्दी मिलती हूँ अगले वीडियो में। Thank you.